एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG Foodworld में। मैं लौटी हूँ एक ऐसी रेसिपी के साथ जिसके लिए ये कहना गलत नहीं होगा कि जी ललचाए रहा ना जाए। बिल्कुल ही न्यू वर्जन ऑफ इडली, घर पर ही बनाएं बिल्कुल बाजार जैसी रेस्टोरेंट स्टाइल इडली। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। तो पहले बनाते हैं इडली का बैटर। इडली बनाने के लिए देख लेते हैं पहले इंग्रेडिएंट। पहले लेनी है दो कप सूजी, फिर लेना है एक कप दही। जिस कप की मेजरमेंट से आप सूजी लेंगे उसी सेम कप की मेजरमेंट से आपको दही भी लेना है। दो कप पानी सेम कप की मेजरमेंट से, Salt ढाई टीस्पून, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दो टीस्पून रिफाइंड ऑयल, आधा टीस्पून Kali mirch, Kali mirch से बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है। तीन चौथाई टीस्पून Baking soda. बैटर बनाने के लिए सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी हैं, तो चलिए लेते हैं एक बाउल, उसमें ऐड करेंगे सूजी और डालेंगे इसमें बाकी सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स, नमक, Kali mirch. स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि इस टाइम पे मिक्स करना भी इजी है और जब बैटर हमारा रेडी होगा तो नमक और Kali mirch का स्वाद पूरे बैटर में एक जैसा आएगा। मिक्स हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे दही। दही ऐड करते ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ऐड करेंगे धीरे-धीरे करके पानी और साथ के साथ अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। ध्यान रखिएगा पानी एक साथ सारा नहीं ऐड करना है, धीरे-धीरे डालना है और साथ के साथ अच्छे से मिक्स करते जाना है। इससे लम्प्स नहीं पड़ेंगे, हमारे बैटर में गांठें भी नहीं पड़ेंगी और हमारा जो बैटर है वो एक जैसा बनेगा। पूरे दो कप पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। बैटर की कंसिस्टेंसी जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, ना तो ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए और ना ही बहुत पतली। ये बहुत ही अच्छी टिप है दोस्तों आपके लिए। बैटर ज़्यादा गाढ़ा इसलिए नहीं होना चाहिए ताकि इडली हार्ड ना हो जाए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो इडली टूटने लगेंगी। अब इसमें ऐड करेंगे रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल डालने से इडली बहुत ही सॉफ्ट बनती है। मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
सारे Ingredients अच्छे से मिक्स होने के बाद हमें ऐड करना है baking powder. Baking powder add करने से जो हमारी इडली है बहुत ही फ्लफ़ी और स्पॉन्जी बनेंगी। मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें कोकोनट ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। बैटर हमारा रेडी है। अब इसे आधे घंटे के लिए ढक के रख देंगे सेट होने के लिए, ताकि जो सूजी है वो पानी एब्जॉर्ब कर ले कि जब हम इडली बनाएं बिल्कुल इडली सॉफ्ट और स्पंजी बने। मैं इडली माइक्रोवेव में बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे माइक्रोवेव सेफ इडली स्टैंड लिया है। इडली स्टैंड में अब डालेंगे पानी। ध्यान रखें पानी हमें उस लेवल तक डालना है ताकि स्टीम भी बहुत अच्छे से बने और जो हमारे इडली मोल्ड्स हैं वो डूबे नहीं। अब मैं ग्रीस करूँगी इडली मोल्ड्स। थोड़ा थोड़ा ऑयल लगा के अच्छे से मोल्ड्स को ग्रीस कर लेंगे। ग्रीसिंग करने की वजह से इडली जब तैयार हो जाती है तो अच्छे से डीमोल्ड हो जाएगी। अब इडली मोल्ड्स को फिल करेंगे बैटर से, जो कि आधे घंटे बाद बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। ध्यान रखिएगा कि मोल्ड्स को ऊपर तक फिल ना करें, क्योंकि इडली मिक्सचर स्टीम होने के बाद फूलेगा भी। अब दोनों मोल्ड्स को फिल कर दिया है। इसे रखेंगे इडली स्टैंड में, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। अब कवर करेंगे लिड के साथ। माइक्रोवेव करेंगे छः मिनट के लिए। अगर यही आप गैस पे बना रहे हैं तो इडली को बनने के लिए लगेंगे दस से पंद्रह मिनट। रेडी है हमारी इडली। डीमोल्ड करने के लिए एक नाइफ़ लेंगे और उसको ऑयल से ग्रीस करेंगे। जिस तरीके से मैं आपको इस वीडियो में डीमोल्ड करना बता रही हूँ, बिल्कुल वैसे ही कीजिए तो इडली बिल्कुल सही तरीके से निकलेगी। नाइफ़ को चारों साइड से घुमाएंगे। देखिए कितनी बढ़िया तरीके से निकल रही है इडली। ये मिनी idlis प्रोटीन से भरपूर हैं क्योंकि ये दही और सूजी से बनी है। हेल्दी तो है ही, पर साथ के साथ टेस्टी भी बहुत है। बस कुछ ही मिनट दूर हैं हम रेस्टोरेंट स्टाइल इडली बनाने के। फ्राई करने के लिए Ingredients देख लेते हैं। दस से पंद्रह Kadhi Patta लीव्स, एक टीस्पून सरसों, एक हरी मिर्च जिसे मीडियम साइज़ में कट कर लिया है, आप इसे बारीक चॉप भी कर सकते हैं। एक टीस्पून राई, एक छोटे साइज़ की शिमला मिर्च जिसे बारीक कट कर लेंगे, डेढ़ प्याज बारीक कट की हुई जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, एक चौथाई कैबेज ग्रेट की हुई। Ingredients रेडी हैं तो चलिए फ्राई करते हैं। एक पैन लेंगे, फ्लेम को मीडियम रखना है और इसमें ऐड करने हैं दो टीस्पून घी। घी की जगह आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, पर इडली का टेस्ट घी में बहुत ही अच्छा आता है। घी थोड़ा सा गर्म हो जाए तो इसमें ऐड कर देंगे अनियन जो हमने कट करके रखा है। एक दो मिनट के लिए अच्छे से सौटे करेंगे ताकि ये ट्रांसलूसेंट हो जाए और इसका कच्चापन निकल जाए। अब ऐड करेंगे कैबेज और साथ ही साथ ऐड कर देंगे कैप्सिकम। आधा टीस्पून नमक डालेंगे अच्छे से मिक्स करके। फ्लेम को लो कर देंगे और इस पैन को लिड से कवर करेंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट के बाद देखेंगे आप बिल्कुल रेडी है ये। वेजिटेबल्स अच्छे से पक गई हैं। अब फाइनल स्टेप की ओर बढ़ते हैं। एक पैन लेंगे, ऐड करेंगे वन टीस्पून घी। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। एक चुटकी राई, एक चुटकी ही सरसों, दो Kadhi Patta लीव्स और दो से तीन पीस हरी मिर्च के जो कि कट करके रखी थी, सौटे कर लेंगे। अब ऐड करेंगे एक टेबलस्पून वेजिटेबल्स जो हमने फ्राई करके रखी थी, चुटकी भर लाल मिर्च। ऐड करेंगे सॉस एक से दो टीस्पून। सौटे करने के बाद इडली जो रेडी की थी वो ऐड कर देंगे। इडली को इस मिक्सचर में अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि सारी वेजिटेबल्स और सॉस का जो टेस्ट है वो इडली में आ जाए। गर्मा गर्म सर्व करें। Tasty delicious yet healthy idli South Indian की जान है ये, तो ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। शेयर करना मत भूलिएगा मेरे साथ सजेशंस एंड कमेंट्स। मिलूंगी ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.